आप जल्दी से जल्दी अपनी फाइल लगा दो, शायद कोई ड्रॉ हो जाए एंड आप लकीली उठ जाओ। SPOUSAL WORK PERMIT अब आपको नहीं मिलेगा। एज अ स्टूडेंट आना चाहते हो, LMIA पे आना चाहते हो, तो आपका आना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। हर दिन रूल्स का चेंज होना, हर दिन कुछ ना कुछ नई चीज़ लाना, क्यों हमें भी पता नहीं, बट कैनेडियन गवर्नमेंट को ये पता है कि उन्होंने कुछ ना कुछ काम ख़राब कर दिए हैं एंड उसको ठीक करने का टाइम आ गया है। ये उन्होंने सोच लिया है कि कुछ रूल्स वो ऐसे लाएंगे, कुछ स्ट्रिक्ट रूल्स वो ऐसे बनाएंगे जिससे नए लोगों का Canada आना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। उनका फोकस क्या है, वो आगे क्या करना चाहते हैं, इस video में आपको उस बारे में पता चलेगा। So make sure that you see this video till the end. आपको ये video देख के काफ़ी हेल्प होगी, आपको नए रूल्स के बारे में पता चलेगा एंड क्या-क्या चीज़ें होने वाली है Canada में, आपको उसके बारे में पता चल जाएगा। बढ़ती महंगाई, बढ़ते घरों के prices, on top of that इतने सारे लोग जो Canada में आ रहे हैं, इसको लेके काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो गई Canada में। हम चार पांच ऐसे नए रूल्स के बारे में बात करेंगे जो पिछले एक दो दिन में आए हैं, आपको जो डायरेक्टली इंपैक्ट करने वाले हैं। So without wasting any time, let's start with today's video. जो पहला रूल्स है वो है Temporary Residents को लेके। सबसे पहले हम बात करते हैं ये कौन होते हैं Temporary Residents। ये वो लोग होते हैं जो Canada में विजिटर वीज़ा पे आते हैं, या फिर ये वो लोग होते हैं जो LMIA पे आते हैं, या फिर स्टूडेंट्स जो कि अपने पढ़ाई करने के बाद PGWP लेते हैं, ये वो लोग होते हैं। सो, इस वक्त Canada की जो टेम्परेरी वर्कर्स की पॉपुलेशन है वो है अराउंड 6.2%। तो अगर आप पूरे Canada की पॉपुलेशन लेंगे तो वो है कोई चार करोड़, चार करोड़ दस लाख के आसपास। तो ये जो नंबर होता है 6.2%, this is around 2.5 million people. Canada में इस वक्त 25 लाख के आसपास लोग हैं जो टेम्परेरी रेजिडेंट का स्टेटस लेके हैं। सो इन लोगों का नंबर कैनेडियन गवर्नमेंट को कम करना है to make them around 5%। So इतना जो ज़्यादा डेफिसिट है, सो इस प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए कि इतने ज़्यादा लोग ऑलरेडी Canada में हैं जो Temporary Residents हैं, सो हम बाहर से लोगों को क्यों बुलाएं, ये इनडायरेक्टली ये लोग बोलना चाहते हैं। तो इसका ये मतलब है कि जो ऑलरेडी लोग Canada में हैं उनको ये लोग सपोर्ट करने वाले हैं। उसका ये मतलब है कि शायद CEC draws आ जाएं या फिर उनके कट ऑफ कम हो जाए और जो इधर के लोग हैं उनको परमानेंट रेजिडेंट बना दे, क्योंकि ये लोग जो Canada में ऑलरेडी है, ये ऑलरेडी कैनेडियन इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ये टैक्सेस दे रहे हैं, ये डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें खरीद रहे हैं, ये घर खरीद रहे हैं, गाड़ी खरीद रहे हैं, जो कि Canada की इकोनॉमी में हेल्प कर रहा है। सो कैनेडियन गवर्नमेंट ये चाहती है कि जो बाहर के नंबर है उनको कट कर दिया जाए, उनको थोड़ा सा कम कर दिया जाए एंड जो Canada के अंदर के लोग हैं उनको सपोर्ट किया जाए। इसका अब ये मतलब है कि अगर आप Canada के बाहर से Canada आने का प्लान कर रहे हो, एज अ स्टूडेंट आना चाहते हो, LMIA पे आना चाहते हो, तो आपका आना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। आपको अगर Canada फिर भी आना है तो आपको जो अपनी एप्लीकेशन होगी, जो आपकी फाइल होगी, चाहे वो स्टूडेंट हो या फिर आप LMIA पे आ रहे हो, वो बहुत अच्छे से लगानी पड़ेगी ताकि आपको जो रिजेक्शन है वो कम से कम मिले। रिजेक्शन आपको क्यों मिल सकता है, मैं उसका रीज़न भी आपको समझाना चाहता हूँ।
कैनेडियन गवर्नमेंट ने ये बोला है कि इस साल वो छः लाख एप्लीकेशंस लेंगे स्टूडेंट्स के लिए एंड उसमें से वो अराउंड तीन लाख चालीस हज़ार लोगों को सिलेक्ट करेंगे for their diploma and college courses. So अगर आप किसी कंसल्टेंट से, किसी एरे गहरे कंसल्टेंट से काम करवा रहे हो जो हज़ारों एप्लीकेशन एक साथ डाल देता था स्टूडेंट्स की, आपकी जो एप्लीकेशन की रिजेक्शन होने की जो प्रोबेबिलिटी है वो अब बढ़ जाएगी। मेरी आपसे ये सजेशन है कि अगर आप Canada आना चाहते हो एज एन International student तो आप अपनी फाइल खुद लगाओ, आप कॉलेज एंड यूनिवर्सिटीज़ के बारे में खुद पढ़ाई करो एंड अपनी एस ओ पीज जो है, जो सबसे इंपॉर्टेंट होगी स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, वो स्ट्रांग बनाओ। आप ये दिखाओ that you will come back to your country after completing your education, you have your great ties, आपके घर पे पैसा है, सब कुछ है, जायदाद है। सो आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट होने के चांसेस है वो कम हो जाएंगे एंड आप Canada आ सकते हो। दूसरा जो पॉइंट है वो पहले पॉइंट से रिलेटेड है कि डोमेस्टिक लोगों पे ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, डोमेस्टिक ड्रॉ ज़्यादा होंगे, जो यहाँ के लोग हैं उन पे ज़्यादा तवज्जो दी जाएगी, उनको ज़्यादा सपोर्ट किया जाएगा। सो अगर आप ऑलरेडी Canada में हो एज अ स्टूडेंट, आप यहाँ पे आए थे एंड आप यहाँ पे काम कर रहे हो, मेक श्योर दैट आप अपनी फाइल जल्दी से जल्दी लगाओ। शायद ड्रॉज आ जाएं, कुछ आपको पता नहीं क्योंकि Canada आए दिन हर दिन रूल्स चेंज कर रहा है। So I don't want you to miss on this opportunity. अगर आप फॉर एग्जांपल 2020 का एग्जांपल देखोगे तो 75 के स्कोर पे ड्रॉज आ गए थे एंड 22,000 लोगों को सिलेक्ट कर दिया गया था। यू नेवर नो कि Canada क्या करे। So I suggest you to apply as soon as possible. तीसरा पॉइंट उन लोगों के लिए जो LMIA पे Canada आए हैं या Canada आना चाहते हैं, उनको पहले अपने वर्क परमिट को एक्सटेंड कर देने के लिए 12 महीने का टाइम दिया गया था, अब वो 6 महीने कर दिया गया है। फॉर एग्जांपल इसका ये मतलब नहीं कि 6 महीने में आपको निकाल देंगे यहाँ से, इसका ये मतलब है कि अगर आप Canada में हो, LMIA पे हो, या फिर आप इंडिया से आए हो या किसी भी कंट्री से आए हो, तो आपको सिर्फ 6 महीने का टाइम दिया जाएगा जिसमें आपको फिर से अप्लाई करना है अपने वर्क परमिट एक्सटेंशन के लिए या फिर नया एम्प्लॉयर ढूंढने के लिए या फिर अपनी फाइल आगे बढ़ाने के लिए। पहले ये टाइम 12 महीने थी, अब इसका फोकस भी ये है कि जो लोग यहाँ पे आए दिन आ रहे हैं LMIA पे, फेक LMIA पे या फिर पैसे दे के लोग आ रहे हैं, कैनेडियन गवर्नमेंट ने ये पकड़ लिया है कि लोग नकली तरीके से यहाँ पे आ रहे थे, सो वो कसना चाहते हैं इस पूरे प्रोसेस को एंड थोड़ा फास्ट बनाना चाहते हैं, क्योंकि LMIA का जो प्रोसेस है काफ़ी ज़्यादा टाइम लेता है। इसीलिए मेरी सजेशन ये है कि अगर आप इंडिया से या फिर अपनी कंट्री से LMIA पे आ रहे हो तो फोकस करके आओ कि भैया यहाँ पे लाइफ आपकी मुश्किल होने वाली है, मिनिमम वेज कम है, पैसे कम आप कमाओगे, ऑन टॉप ऑफ दैट अब आपकी जो एप्लीकेशन टाइमिंग है वो भी कम हो गई है। So make a calculative decision and then come to Canada. अभी तक काफ़ी लोग ऐसा कर रहे थे कि नकली शादियां करके लोग Canada आ रहे थे स्पाउसल वर्क परमिट पे, पर्टिकुलरली पंजाब रीजन से, जो कि माना जाता है कि वहाँ पे सबसे ज़्यादा फेक मैरिजेज होती है सिर्फ Canada आने के लिए।
बाप अपनी बेटी की शादी करा देता है एक ऐसे घर में जो लोग सपोर्ट करते हैं उस लड़की को क्योंकि उसकी इंग्लिश अच्छी होती है, वो यहाँ पे आ जाती है, देन वो किसी से रिश्ता नहीं रखती या फिर वाइसे वर्सा। सो ये सारा फोकस जो है इस वक्त कैनेडियन गवर्नमेंट को पता चल गया है कि ऐसी चीज़ें हो रही हैं, कॉन्ट्रैक्चुअल मैरिज हो रही है, नकली शादियाँ हो रही हैं। उसको कसने के लिए इन्होंने जो SPOUSAL WORK PERMIT है उसको कैंसिल कर दिया है। SPOUSAL WORK PERMIT अब आपको नहीं मिलेगा अगर आप नॉर्मल डिप्लोमा या फिर ग्रेजुएट कोर्सेज कर रहे हो। सम एक्सेप्शंस आर देयर कि अगर आप दूसरे कोर्सेज कर रहे हो तो आपको शायद मिल जाए SPOUSAL WORK PERMIT, but normal जो लोग बारहवीं के बाद आ रहे थे डिप्लोमा करने के लिए उनको SPOUSAL WORK PERMIT नहीं मिलेगा। एंड कायदे से सही भी है कि सत्रह अठारह साल का इंसान अगर यहाँ पे आ रहा है तो वो शादी करके थोड़ी ना आएगा, बट ऐसा हो रहा था। ये SPOUSAL WORK PERMIT अब उनको मिलेगा जो लोग मास्टर्स करने के लिए Canada आ रहे हैं या फिर जो लोग पीएचडी करने के लिए Canada आ रहे हैं या फिर कोई प्रोफेशनल कोर्सेज करने के लिए Canada आ रहे हैं। So my suggestion for you will be, अगर आप ये सब चीज़ों में पढ़ना चाहते हो तो इस वक्त Canada नहीं आओ, क्योंकि Canada अपनी जो है रूल्स कस रहा है। वो यहाँ पे SPOUSAL WORK PERMIT भी टाइट कर रहा है, वो एजुकेशन वर्क परमिट भी टाइट कर रहा है and different rules and regulation हर दिन यहाँ पे आ रहे हैं। जो पांचवा और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है पब्लिक प्राइवेट कॉलेजेस से रिलेटेड। जो स्टूडेंट्स Canada आ रहे थे पब्लिक प्राइवेट कॉलेजेस में, एक सितंबर तक की डेडलाइन दी गई थी उन लोगों को पहले कैनेडियन गवर्नमेंट ने कि अगर आप एक सितंबर से पहले एडमिशन ले रहे हो तो आपको पीजीडब्ल्यूपी दिया जाएगा या फिर आपको वर्क परमिट दिया जाएगा। अब वो डेडलाइन कम करके पंद्रह मई कर दी गई है। इसका रीज़न ये है कि जो लोग यहाँ पे आ रहे हैं उनका ये नंबर कम करना चाहते हैं। जैसे मैंने आपको पहले पॉइंट में बताया था, स्टूडेंट्स पे डायरेक्ट इम्पैक्ट हो रहा है क्योंकि सबसे ज़्यादा फेक एप्लीकेशन या सबसे ज़्यादा जो लोग होते हैं जो बिना कैलकुलेट करके Canada आते हैं वो स्टूडेंट होते हैं। सो उन लोगों को ये कसना चाहते हैं, उन लोगों का नंबर ये कम करना चाहते हैं। एंड सबसे ज़्यादा जो लोग आ रहे थे डिप्लोमा मिल्स इनको बोला जाता है Canada में, सिर्फ डिप्लोमा लेने के लिए यहाँ पे आते थे, नाम के लिए एडमिशन लेते थे एंड अपना काम यहाँ पे लोग कर रहे थे, जॉब्स कर रहे थे, कैश जॉब कर रहे थे। इन लोगों को कसने के लिए Canada ने अभी बोला है कि पंद्रह मई से पहले अगर आप आ जाते हो Canada में पब्लिक प्राइवेट कॉलेजेस में तो ही आपको वर्क परमिट मिलेगा, वरना आपको वर्क परमिट नहीं मिलेगा। सो जिन जिन लोगों ने इंडिया में स्पीड बढ़ा दी थी अपनी एप्लीकेशन करने की कि आप पहले जल्दी से जल्दी यहाँ पे Canada आ जाओ आपको वर्क परमिट मिल जाएगा, शायद उनको ना मिले। अगर आप पंद्रह की जगह सोलह मई को भी आपका अगर कोर्स स्टार्ट हो रहा है तो भी आपको वर्क परमिट नहीं मिलेगा। सो, मेरी तो डायरेक्ट सजेशन आपके लिए ये है कि आप पब्लिक प्राइवेट कॉलेजेस में मत आओ, आना वेस्ट है। आपको अगर आना है तो पब्लिक कॉलेजेस में आओ या यूनिवर्सिटीज़ में आओ, इवन दो वहाँ पे पैसा ज़्यादा लग रहा है या फिर इवन दो वहाँ पे खर्चे ज़्यादा है। अगर आपको Canada आना है या आपका Canada आना ड्रीम है तो आप इन जगहों पे आओ, ना कि पब्लिक प्राइवेट कॉलेजेस में जिनका धंधा सिर्फ पैसा कमाना होता है, ना आपको पढ़ाई कराते हैं। ऑनलाइन यहाँ पे बोलते हैं कि आप पढ़ाई कर लो, खुद पढ़ाई कर लो, एंड आप दर बदर बाद में फिरते रहते हो, आपको अपनी फील्ड की जॉब नहीं लगती। सो कंक्लूजन ये है सारी बातों का, सारे नए रूल्स का, कि Canada को अब ये पता चल गया है कि उनकी जो इमिग्रेशन पॉलिसीज़ थी वो काफ़ी वीक थी।
उनमें काफ़ी लूप होल्स थे, जो लूप होल्स पकड़ के सारे लोग यहाँ पे आ रहे थे, पर्टिकुलरली साउथ एशियन कंट्रीज़ के लोग यहाँ पे आ रहे थे डिफरेंट डिफरेंट जुगाड़ करके। सो Canada गवर्नमेंट को अब ये पता चल गया है from the mistakes that they have done. उन्होंने ऑस्ट्रेलिया यूके के जो स्टैंडर्ड्स है उनसे कुछ सीख लिया है एंड ये रूल्स टाइट कर रहे हैं एंड आने वाले टाइम में और चेंजेस होंगे, हंड्रेड परसेंट चेंजेस होंगे। सो आप रिसर्च करते रहें, आप देखते रहें कि क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं एंड मैं तो यहाँ पे हुई आपको बताने के लिए एंड अवेयर रखने के लिए कि क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं। Hopefully it is not too late and जो यहाँ पे महंगाई है वो कम से कम हो जाए। इलेक्शंस भी आ रहे हैं, शायद वो भी एक रीज़न है कि ये चेंजेस आ रहे हैं। So yeah hopefully that things get better soon. इस video से शायद आपको कुछ हेल्प हुई हो तो हमारी इस video को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको मेरे से बात करनी है तो आप मेरे को Instagram पे डीएम कर सकते हैं या फिर आप वन ऑन वन कंसल्टेशन ले सकते हैं मेरे से। वो सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। I hope कि आपको इस video से हेल्प मिली हो। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। I wish you all the very best for your future and your journey. I wish you all the very best of your health. See you next time. Goodbye.